बहुत ही महतुपुन वीडियो आपके लिए मैं दो भाग में लेके आया हूँ पार्ट वन एंपार्ट वन है दोनु भाग आप देखिएगा इसमें आपको एक ऐसे पोल्टरी फार्म में में लेके चल रहा हूँ जहां पर मचली पालन और कड़कनात पालन एक साथ हो रहा है उससे भी जरूरी बाते हैं आपको बर्मी कंपोस कैसे बनाई जाती है केच्वे की खेती कैसी है जोला कैसे और क्या-क्या दवाएं दी जाती है ये सब कुछ बताऊंगा इस पार्ट में मैं दोनु भागा पूरे देखिए बने रहे है आये चलते हैं नमस्कार दोस्तों मैं भूपेश दुमका एक बार फिर आपका स्वागत कर रहा हूं अपने यूट्यूब चैनल पर दोस्त आज हम आपको लेकर आए हैं देशी पूर्ट्री फार्मिंग के एक ऐसे वेन्यू पर जहां आप देखेंगे कॉम्बिनेशन कड़कनात फार्मि हम आए हैं उनके घर पर आए हैं उनके फार्म में आए हैं आज आपको दिखाते हैं उनका कड़कनात फार्म और मचली पालन उसके साथ बर्मी कंपोस्त भी वो बनाते हैं अजोला फार्मिंग भी करते हैं आईए सब के बारे में जानते हैं और बसंजी से मिलते हैं सबसे यह बसंद चोबे जी हैं और आप मोटा हल्दू के खड़तपुर गाउं में निवास कर रहे हैं यहीं पर इनका फार्म हाउस है तो बसंद जी आज आप से मिलने आए हैं सबसे पहले बहुत-बहुत धन्यवाद आपने हमें अपने फार्म पर इन्वाइट किया आपका भी ब मेरे कॉंटक्ट फार्मिंग थी सुगना की सुगना से तो एक्चली क्या हुआ था कि उससे क्या हुआ कि उसमें कॉंटक्ट था तो पहले 12 रुपे रेट लेते थे पहले और फिर बाद में यह करोना काल की वज़े से थोड़ा सा उनको कंपनी को नुक्सान हुआ तो फिर लूनों ने क्या दूबाद तो पिर उसके बाद 6 रुपे साथ रुपे पर केज देने लगे हमें फिर वो तो उसमें क्या है कि हमें तो क्ला कि यहारम करा जिए तो फिर मैं एसी पंदha निग यहूमने के लिए वा था चिकन के पर प्र दो पिर में वहां मुलागा थी थी तो वो काफी मतलब फैमिलियर के हैं डोक्टर साब तो बहुत अच्छा लागा मेरे को उन से मिल गए तो उन्होंने मुझे पर एक सला दी ती उन्होंने बोला कि यार चौबी जी ऐसा है तुम कटनात का गाम स्टार्ट करो तो मैंने यह क्या है तो उन्हें यह काली मुर्गी मैं तो मैं पर बेहांके वहाद लेकर खरागी काम नहीं कोई रिस्क लेने में कोओं बिक्कत ने रिस्क हो तो उन्होंने वो कोई प्राइब है अगर आपको समझे तो परक की तो मैं तुछ मैंसुने तुम नगख़ेए और हैं टुरंट ने अंसे कड़कनात की बातकरी और और बुक करवा दिया तो बसंद जी एक बद बताईए कि आप एक साल से कड़गनाथ की फार्मिंग कर रहे हैं जी कैसा एक्सप्रियंस है बहुत बढ़िया बहुत ही बढ़िया रहा है इसको तयार होने में जो है ना 20 विक्स लगते हैं अच्छा बीस अपते इसको पुरा रखता है तो इसको दिखाना जाओंगा जाओंगा इसका पर दे का यह दस ग्राम कहती है एक मुर्गी और फिर यह साथ दिन में यह तना सतर ग्राम खा लेगी फिर वही है दो दिन में यह एक मुर्गी तो टोटल जो है अगर एक मुर्गी का हम निका लेए तो 6,923 ग्राम यह तना कहा लेती है पूरे अपने 20 हथे के कारेकाल लेती है तो यह आपने बहुत अच्छा चार्ट बनाया है और दोस्त तभी लोग देखे कि जब आपको वर्किंग करनी है तो आपको फिर बढ़िया से यह क्या है यह अंडे की कोस्ट है जो मुझे बैठती है 7 रुपे की कोस्ट बैठती है अच्छा जो आपका प्रोडुक्शन आ र इनका 20 हपते में एक मुर्गी को त्यार करने में और अगर अंडे का उत्पादन हम देखते हैं तो साथ रुपे इनको परंडे का खर्चा आ रहा है तो बसंट जी अब हम आगे बात करें तो एक अंडा आप कड़कनात का कितने रुपे में सेल करते हैं अभी तो मैं इसका पर नियुकर से में लुपे परणभी मैं जाटे में करते हैं दूसरा मेरा फ्रश कर्क्ल में ज़्यादा है संदा है अदे वह पर तो उनको पता है दो पड़े लिखे लोग है उनको मेडिशन वेल्यू पता है इनकी कि कितनी ज्यादा इपूटेंट है यह अंडा उप्टने के साथ बिड़ा मींस हो तो खेर बता नहीं कि जो रजनिया गूबल माप सर्च मारी है तो उसमें सब कुछ मिल जाता है बसंद जी का कहना है कि जो माउथ पॉबलिसिटी है सब्सक्राइब है यह दोस्ति यह चैनल के साथ यह तार नहीं लेना है ओके यह वसंद जी का फॉम हाउस है देखिए और हम देख रहे हैं कड़कनात मुर्गिया यहां बहुत ही खुले में टहल रही है बसंद बताईए कि यह टोटल कितनी कड़कनात मुर्गिया है भी अच्छा 10 मुर्गे हैं और 85 मुर्गिया हैं यह आपका एरिया जो कवर्ड है यह है जी हाँ यह यह पूरा अभी इसको मैं बढ़ाना चाहरा हूं उदर पीछे हो जाएगा भी बढ़ जाया है वह हो मेरा ही है पूरा यह जो कड़कनात का रहने की जगह है वह कौन सी है वह आरे दोस्त्का दिखाए जाए चलिये जब यह दिखाते आपको आगे देखते हैं क्योंकि यह मुर्गियों को जादा प्रिसान कर देते थे अच्छ तो इसको मुर्गों को मैंने सेप्रेट रखा एधर अंदर है उदर भी है यह जाँ यह अब आदर हैं यह आँ यह अब क्ष casually यह पता युद्धी है यूं झालए यह इसका हएक लेवर कोशह कृप बचानी थी तो इसके तो इसके बिदेत है में जाया को बनाता हूं और जी जुब हैं दोस्ट अब देखिए कि बसंजी ने हैं हम देख रहे हैं कि ऊपर जो है मुर्गी पालन है और नीचे मच्ली पालन या नीचे एक पन दो काज इस से बसंजी मैं देखता हूं कि जो मचलिया है उसके जो फीड है वो तो फ्रीमिन अला था विल्कुल फीड की कॉस्ट यह बीट करती है नीचे मांगुर खा लेती है अगर कोई मुर्गी मर जाती है तो उसको ढूंड लेको इस में जा रहा है यह जगा रहा कोई जगा है तो इसको डिस्पोज आप बहुत बहुत प्रॉबम रहती है मचलियों की यह बहुत अच्छा है यह सेड में चाहता हूं एक बार आप दिखा दें ओपर यह एजवेस्टिस की सीट लगी हुई है और यह कितने बाई कितने का सेड़ है बसंजी अब यह सर बीस बाई पंद्रा का बीस बाई पंद्रा तो कितनी बर्ड इसमें हैं इस जाताओं के लिए दिखाई जाए देखिए यह अंडे देने के लिए भी इनोंने जो है बहुत ही कुफाइथी बनाई यह कुछ मुर्गया देने के लिए तेयार भी है और यह कितने बाई कितने का सेड़ है वसंजी वरी है अब दिखा दें यह 15 फिट लंबा है और 10 फिट पंद्रा गुड़ा दस फिट तो इसमें 85 मुर्गियां आपकी है बिल्कुल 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 अभी के डिएट सो स्केर फिट की जगह आप इसकी इसमें रह सकते हैं तो आपने देखा दोस्तों की बसंत जी जो है मुर्गी पालन कर रहे हैं यहां पर कड़कनाथ का और एक विश्यस बात हमने देखी कि जो मुर्गों की संख्या जादा थी तो उनको इन्होंने बंद किया हुआ था और जो देशी मुर्गियां हैं वो बाहर चार रही हैं उनके साथ 2-3 मुर्गे थे क्योंकि मुर्गे थोड़े आक्रामक होते हैं वो थोड़ा सा एग्रेसिव इस लिए उनने क्या है कि ये चार दिन हपते में मुर्गों को खुला चोड़ते हैं और 1-2 दिन मुर्गों को चोड़ते हैं तो सब को बराबर दाना पानी बाहर मिल जाता है तो यह बसन जी बताइए मुर्गे आपके सेल पर हैं तो यहां पर मेरा मुर्ण सर्किल में भी जाते रहता है तो आप हमारे दोस्तों को बताईए क्योंकि हमारा चैनल जो उत्राखंड में काफी लोग है इस समय तो अगर लोग आप से मुर्गा लेना चाहें बिल्कुल तो यह क्या रेट इस समय आप दे रहे हैं मैं इसको पर फीज के इसाब से बारासों रुपे पंदरासों रुपे ऐसे जाते हैं अच्छा डिपेंड करता है कि उस समय क्या है और दोस्ता आपने देख लिया और अंडे की बात जहां तक थी वो आपको बता दिया है अंडे जैसे भी लें आप अंडे फर्टाइल लें नौन फर्टाइल लें तो वो सारे अवलेबल रहते हैं बहो गया चूजे तो फट्डर उसी है एक और बात हम आपको बता रहे हैं कि इस जो पोल्टरी फार्म में है यहां पर हैच्री भी लगी हुई है हम आपको हैच्री भी दिखाएंगे और अगर आपको कड़कनात के चूजे चाहिए तो उसके लिए भी आप इस फार्म पर कॉंटेक कर सकते हैं बसंद जी से हम चाहेंगे कि ज़रा हैच्री दिखाई जाए जाए बसंद जी इसमें अंडे रखे हुए थे तो उसमें से मेरे को रिजट आया था 65 इसमें से बच्चे निकले कितने एक बार में कितने अंडे इसमें एक सो पार अंडे रख सकते हैं तो यह आपने कहां से ली है यह एमेजौन से इन्होंने ऑन-laiन यह हैच्री मंगाई है मिस आप लोग अं-laiन सर्च करेंगे तो आपको छोटी पचास अंडे सो अंडे किसे लेके हजार और दसजार अंडे तक की हैच्री मिल सकती है उन-laiन तो हमारे दोस्त को एक बार और वसंद जी यह भी बता दीजिए कि जो सो अंडे की है यह कितने रुपे की आपको मिली यह 112 अंडे की की है यह मिलेगा सर में पर साड़े बारा हजार रुपे बारा हजार रुपे यह लगबग 12-12.5 रुपे की बसंद जी को मिली है घर पहुंचकर और आप देख रहे हैं कि अंडे इस पर लगे हुए हैं और बसंद जी मैं यहां दिखाना चाहूंगा यह देखिए अब यह आप अंडों पर मार्क किया हुआ है यह कलके हैं इस तरीके से डेट लिखना बहुत जरूरी है क्योंकि जब आप डेट मार करेंगे तब ही आपको पता लगेगा कि 21 दिन इनके पूरे हुए या नहीं और सही टाइम पर बच्चे आ रहे हैं या नहीं उससे बदल जाएगा इसके साथ चार दिन हो गए इनको यह मसीन के हैं यह सर शिस्टी फाइब थे तो इसमें से मैंने भी दस सेल कर दिया है तो अभी मेरे पास इसमें भी 55 के लगवा बचे होए हैं कितने रुपे का एक बच्चा आप सेल कर रहे हैं अभी मैं इसको 60 रुपीज का सेल कर रहा हूं अभी चार पांट-छे दिन के हो गए तो 60 रुपीज का वैसे अगर एक दिन का बच्चा होगा तो 50 रुपीज में तो दोस्ते आपने देखा कि पूरा पैकेज है मुर्गा लेना हो मुर्गी लेनी हो अंडे लेने हो और बच्चे लेने हो सभी कुछ आपको एक जगह पर हमारे इस चैनल के तुरू मिल रहा है बसंदगी के फॉर्म कर मिल रहा है और यही काफी नहीं है अभी हम आपको और यह दिखाने जा रहे हैं कि इन मुर्ग्यों का भोजन ज कैसे बन रही है वीडियो आपने देखा भागेगा आपको कैसा लगा जरूर कमेंट बॉक्स मुझे अपने कमेंट करके बताएगा अगले पार्ट में बहुत ही महतुपून बाते होने जा रही हैं मुर्ग्यों को ज़्यादा तर बिमारियां क्यों होती हैं पानी की वज़ जो परदे आपके पॉलिटिक फार्म में लगे हैं वो आइटोमेटिक परदे कैसे लगाए जाते हैं कहां से मंगाने हैं यह आपको बताऊंगा और इसी फार्म पर डवल एफ जी क्रॉयलर मुर्गूं का भी पालन किया जा रहा है उसके बारे में भी बसंजी आपको जान क सारी दिंगे तो बने रहीएगा पार्ट दो में जल्दी ही मिलते हैं नमस्कार